What happened if 1 rupees is equal to $1? ये ना हर किसी के क्वेश्चन होता है कि आखिर $1 की एक्सचेंज वैल्यू 1 rupee से इक्वल क्यों नहीं है। मेनी लाइक पॉलिटिशियन ये पब्लिक को कहते हैं कि हमारे टाइम में dollar की वैल्यू इतने तक थी और आपके टाइम में dollar की वैल्यू इतनी इंक्रीज कर गई, आप हमें गवर्नमेंट में आने दो, हम dollar को रुपीज के बराबर कर देंगे।
Who are you?
गजब बेइज्जती है।
पर गाइस मैं आपको एक बात बताऊं, किसी भी कंट्री की करेंसी की रेट कितनी भी हो, वो इंडिविजुअल अलग अलग कंट्री में अपने प्रोडक्ट की रेट उतना ही लेते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आईफोन की ही बात करें, आईफोन सब किसी को पसंद है। आईफोन की इंडिया में रेट 1,35,000 से 40,000 या 45,000 तक है। वही अगर आप दुबई से बाई करते हैं तो आपको 1,10,000 या फिर 1 लाख का पड़ेगा।
ये फंस गया, फंस गया।
फंसा नहीं मैं, आप ये क्यों भूल जाते हो कि आपको दुबई जाने की भी यहाँ से चार्ज लगेगी। तो ऑलमोस्ट देखिए तो आपकी आईफोन की प्राइस सेम ही हो गई एज it is जितने इंडिया में है।
बात तो सही है। <laughs> दौड़ना तो पड़ता है।
तो एग्जैक्टली अगर आप इंडिया में बाई करते हैं तो ट्रांसपोर्टेशन चार्ज लगेगा एंड इसी वजह से आईफोन की भी प्राइस सेम हो जाती है। ये एग्जांपल अगर समझ में नहीं आया तो दूसरा एग्जांपल लेते हैं। 1 माइल को हम 1.6 किलोमीटर कहते हैं। डिस्टेंस यहाँ पे देखें तो बिल्कुल सेम है, डिस्टेंस में कोई भी अंतर नहीं होगा। एज it is यहाँ पे एक्सचेंजेस की वैल्यू भी लाई करती है और $1 is equal to 1 rupees हम कह सकते हैं। अदरवाइज ये वही बात होगी कि आप 100 रुपए के नोट को 10 रुपए के नोट के साथ आप एक्सचेंज करना चाह रहे हैं। वेल, ये तो थी एक्सचेंज वैल्यू that ये दोनों कैसे सेम होती है, बट करेंसी का क्या, क्योंकि $1 is equal to 74 rupees या फिर ये डिफरेंस होता रहता है 76 या 78 या 80 रुपीज तक भी चली जाती है।
बात तो सही है।
वेल, इधर पास आओ, एक चीज यहाँ पे बात है जो आपको समझनी है। कंट्रीज ना जानबूझ करके अपने करेंसी को वीक रखने की कोशिश करती है।
अच्छा,
इसके यहाँ पे बहुत सारे फायदे भी होते हैं और नुकसान भी होते हैं।
हमको सिखा रिया है।
वेल, अपने करेंसी को स्ट्रांग रखने से कंट्री को क्या हार्म हो सकती है, चलिए पहले ये जानते हैं।
अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है।
अगर हमारी करेंसी स्ट्रांग होती है तो हमारे देश की 40 मिलियन जॉब अचानक से वैनिश हो जाएगी, मतलब आप बेरोजगार हो जाओगे।
मैं गरीब हूँ।
इसके अलावा करेंसी को वीक रखने से कंट्री को क्या फायदा होती है ये जानते हैं। बहुत सारी एमएनसी कंपनी देखें ना तो अभी इंडिया में है या फिर बहुत सारी आने वाली हैं, एंड ये जितने भी एमएनसी कंट्री होगी वो डॉलर्स में देखे तो इंडियन पीपल को हायर करेंगे और जो पेमेंट यहाँ पे इंडियन सिटीजन को मिलेगा वो dollar में मिलेगा। ये एक फायदा होता है करेंसी वीक होने की वजह से। वही अगर हमारी करेंसी अगर स्ट्रांग होती तो वो हमारे देश में क्यों आते, वो अपने ही कंट्री में जाकर के अपनी कंपनी को स्टैब्लिश करते, क्योंकि 1 रुपीज तो $1 के बराबर है। तो सोच के देखिए, करेंसी स्ट्रांग होना इंपॉर्टेंट है या फिर वीक होना।
मजा आया और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना।
वेल, ये तो थी पहला फायदा। अब आते हैं दूसरे फायदे पे। अगर हमारी करेंसी वीक होती है तो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट होगी वो इंक्रीज करेगी। फॉर एग्जांपल स्टॉक मार्केट में जितने भी लोग dollar में इन्वेस्टमेंट लेते हैं, सो ऑब्वियसली रुपीज की पैसे कम है, जिसकी वजह से dollar में जो भी लोग इन्वेस्टमेंट लेता है उन्हें यहाँ पे काफी अमाउंट में प्रॉफिट होता है, dollar ज्यादा इंक्रीज करती है तो, जिससे यहाँ पर देखें तो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट जॉब है वो डिस्ट्रॉय नहीं होगी, वो यहाँ पे बची रहेगी। और अगर करेंसी वीक होती है तो definitely foreign direct investment decrease कर जाएगी काफी ज्यादा, जिससे इनडायरेक्ट और डायरेक्ट जॉब सारे डिस्ट्रॉय हो जाएंगे।
वाह क्या सीन है।
तीसरा कारण ये है करेंसी वीक। तीसरा कारण ये है कि हमारी करेंसी क्यों वीक होनी चाहिए, क्योंकि अगर करेंसी स्ट्रांग होती है तो फॉरेन एक्सचेंजेस पे जितने भी गवर्नमेंट के पैसे हैं या फिर आरबीआई के जो पैसे हैं उसकी वैल्यू यहाँ पे जीरो हो जाएगी, जिससे यहाँ पे देखें तो इन्फ्लेशन काफी ज्यादा इंक्रीज कर जाएगी और इसी वजह से महंगाई बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी, छोटे छोटे प्रोडक्ट्स के दाम भी काफी इंक्रीज कर जाएंगे। एंड यही रीजन है कि हमारी करेंसी को वीक रहना भी काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसका मुझे आपको एक्सप्लेन करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि आप इन्फ्लेशन अभी आप जरूर देख रहे होंगे, रशिया यूक्रेन वॉर की वजह से, ऑयल क्राइसिस की वजह से, इन सभी की वजह से देखें तो महंगाई काफी ज्यादा बढ़ रही है। मोस्टली इन यूएस में हमें महंगाई देखते हुए मिल रही है। चौथा कारण यह है कि अगर हमारी करेंसी स्ट्रांग होती है तो इंडिया से जो भी चीज एक्सपोर्ट होता है अब्रोड में, वो एक्सपोर्ट यहाँ पे डिक्रीज हो जाएगी ड्यू टू हमारी करेंसी की वैल्यू इंक्रीज कर गई है, इस वजह से एक्सपोर्ट डिक्रीज कर सकती है। एंड ये भी एक कारण है कि हमारी करेंसी को वीक रहना काफी इंपॉर्टेंट है। एंड यही रीजन है गाइस कि मोस्ट ऑफ the countries वो अपने करेंसी को सबसे ज्यादा वीक रखती है, बट उस कंट्री की अगर हम ग्रोथ देखें तो उस कंट्री में काफी ज्यादा ग्रोथ है।
और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है।
सिर्फ एक्सपोर्ट ही नहीं गाइज, और भी ऐसे बहुत कुछ है जो हमारी कंट्री की डिस्ट्रॉय हो सकती है, जैसे कि इकोनॉमी। इंडिया अभी करंट में देखें तो वो एक डेवलपिंग नेशन है, ना कि डेवलप्ड नेशन। और करेंसी स्ट्रांग होने की वजह से कुछ ऐसे कॉन्सिक्वेंस आएंगे यहाँ पे जिसकी वजह से इकोनॉमी बहुत ही ज्यादा कोलैप्स कर सकती है। वेल, अब आप सोचिए गाइज यहाँ पे कि क्या हमारे करेंसी को वीक रहना चाहिए या स्ट्रांग रहना चाहिए, कॉमेंट में जरूर बताएं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं फ्रेंड्स आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.